तरफ से जो मिलादुल नभी के इंतजामात के बारे में हम लोगों ने तैयारी की है उस सिलसिले में सलार जंग औरिटोरियम में गुफ्तगू हुई शहर के सभी बुजर्ग हजरत मौलाना सभी लोग आए हमारे MLA साहब मौलाना एहमद पाशा कादरी साहब MLC गोल्डी साहब जाफर पासा साहब सभी लोग आए और सिटी पुलीस के तरफ से खास करके DCP साउथ जोन गजराओ भूपाल के तरफ से जो कोशिशे की गई हैं पिछले साल और इस साल जिसमें की मिलाद नभी का ये जुलूस और ये जसन अच्छे तरीके से निकले इसके बारे में सभी को बताया गया जो कुछ चेंजेज आवाम के डिमांड पर हमारे DCP साउथ जोन साहब ने उसका एलान किया जिसको सभी ने बहुत वेलकम किया ऐसे मौके पे हैदराबाद सिटी पुलीस के तरफ से मैं सभी को पहले तो एडवांस में मुबारक बात पेश करता हूँ और साथ में कुछ मश्वरा भी देता हूँ कि हमारे कुछ नौजवान जो जुलूस के समय बाइक चलाते हैं और बहुत रैश तरीके से बहुत रफ तरीके से बाइक चलाते हैं कभी-कभी एक वील को उठाकर स्टंट करते हैं यह सब मिलादुलनभी का स्पिरिट नहीं है और उस चीज़ को बंद करें उससे गैसो साल में एक्सिडेंट भी हुआ कुछ लोगों को चोट भी लगी है तो इन सब चीज़ों से बचें और खास करके जो जो पेरेंट्स हैं उनसे मैं गुजारिश करता हूँ कि ऐसे बच्चों को अपना बाइक नहीं दे और बाइक का जो रूल भी है कि माइनर्स को नहीं देने के लिए इन सब चीज़ों का इतिहात जरूर रखें आने वाले समय में अभी बारिश की फोरकास्ट है तो हमारे ट्राफिक डिपार्टमेंट के जो ऑफिसर्स हैं इंचार्ज ट्राफिक एडिशनल सीपी शिखागोहल मैडम और डी सीपी ट्राफिक करुनाकर डी सीपी ट्राफिक चौहान साहब यह सब हमेशा आपके सर्विस में हर वक्त लगे रहते हैं और जब कभी भी कोई रूट डाइवर्शन या इस तरह का ऐसे मौके पे जी एचमसी के तरफ से और वाकि सभी डिपार्टमेंट के तरफ से हम लोग मिलकर एक सही महौल बनाकर रखे हैं और अगर किसी को कभी किसी चीज की जरूरत है तो बिना किसी डाउट के हमारे डी सीपी साहब को एडिशनल डी सीपी रफिक साहब को बताएं और हम लोग दूसरे डिपार्टमेंट से मिलकर सब कुछ उसका ठीक करेंगे थैंक यू